हेलो नमस्कार दोस्तों Aky24 में आपका स्वागत है। आज हम बात करेंगे झूठी गवाही देने पर क्या सजा होती है। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। अदालत में झूठा बयान देने या फिर गवाही से मुकरने के कई मामले देखने को मिलते हैं, जिनमें पता चलता है कि गवाह पैसों में बिक गया और उसने झूठी गवाही दे दी। जब भी कोई अपराध या कोई कार्य होता है तो उसके दो पक्ष होते हैं, पहला अपराध करने वाला दोषी पक्ष और दूसरा अपराध को सहने वाला शिकायतकर्ता पक्ष। अगर कोई तीसरा व्यक्ति उस घटना को देख रहा हो या जानता हो तो वह गवाह कहलाता है। पुलिस केस में उस गवाह की स्टेटमेंट CrPC की धारा 161 में रिकॉर्ड करती है। इसमें पुलिस गवाह के बयानों को सुनकर स्वयं लिखती है। इस स्टेटमेंट पर गवाही देने वाले गवाह के हस्ताक्षर लेने जरूरी नहीं होते तथा उसकी कॉपी भी उस गवाह को देने का कोई नियम नहीं है। अगर कोई गवाह पुलिस को अपनी CrPC धारा 161 में जो गवाही दे और उसे कोर्ट में जाकर मुकर जाए तो उसे मुकरने वाले गवाह यानी Hostile Witness कहते हैं। अदालत के सामने पुलिस की कहानी को सपोर्ट न करने वाला गवाह Hostile Witness होता है। पुलिस किसी को भी छानबीन के दौरान सरकारी गवाह बना सकती है। गवाह की सहमति से पुलिस CrPC की धारा 161 के तहत उसका बयान दर्ज करती है। धारा 161 के बयान में किसी गवाह के दस्तखत किए जाने का प्रावधान नहीं है। किसी गवाही के बारे में अगर पुलिस को शक होता है कि वह बाद में अपने बयान से मुकर सकता है तो उस गवाह का धारा 164 में मजिस्ट्रेट के सामने बयान दर्ज कराया जाता है। धारा 164 में बयान देने वाले के बाद में मुकरना आसान नहीं होता। वैसे इन तमाम बयानों के बाद भी ट्रायल कोर्ट के सामने दिया बयान ही मान्य होता है और अदालत यह देखती है कि गवाह झूठ तो नहीं बोल रहा। अगर अदालत को यह लगता है कि गवाह अदालत में सच्चाई बयान कर रहा है और वह बयान पुलिस के सामने दिए गए बयान से चाहे पूरी तरह मेल नहीं खाता हो तो भी उस बयान को स्वीकार किया जाता है। झूठे गवाह के खिलाफ कार्रवाई कैसे करें? झूठे गवाह के खिलाफ कार्रवाई के तीन चरण हैं। पहला है, अगर कोर्ट को केस के किसी भी स्टेज पर लगे कि गवाह शपथ लेकर झूठ बोल रहा है तो वह उसके खिलाफ मुकदमा चलाने के लिए कार्रवाई कर सकती है। ऐसे में कोर्ट CrPC की धारा 340 के अंतर्गत कार्रवाई करती है। और दूसरा है, शिकायतकर्ता को लगे कि उसका गवाह उसी के खिलाफ गवाही दे रहा है या फिर दोषी को बचाने के लिए कोई झूठ बोल रहा है तो शिकायतकर्ता कोर्ट और पुलिस दोनों की मदद से उस झूठे गवाह के खिलाफ कार्रवाई कर सकती है। और तीसरा है, दोषी भी गवाह के खिलाफ कार्रवाई कर सकता है। अगर दोषी को लगे कि कोई गवाह उसे झूठ फंसाने के लिए या फिर शिकायतकर्ता की मदद करने के लिए उसके खिलाफ गवाही दे रहा है तो उस गवाह के खिलाफ कार्रवाई धारा एक सौ तिरानवे IPC के तहत उस व्यक्ति पर मुकदमा चलाया जाता है जो कि अपनी गवाही से मुकरा है या दोषी को बचा रहा है, लेकिन इससे किसी को कोई सजा नहीं हुई है। इस मामले में दोषी पाए जाने पर अधिकतम सात साल कैद की सजा का प्रावधान है। धारा 340 CrPC के अंतर्गत कोई गवाह किसी व्यक्ति विशेष को झूठ अपराध में सजा करवाने के लिए गवाही दे तो उसे इस धारा में सजा होती है या हो सकती है तो ऐसे गवाह को इस धारा में सजा दी जाती है। इस धारा में सजा की कोई लिमिट नहीं है। अगर आप किसी व्यक्ति के खिलाफ ऐसी झूठी गवाही देते हैं कि उसे फांसी हो जाए तो झूठ पकड़े जाने पर आपको एक इस धारा के अनुसार फांसी की सजा सुनाई जाएगी। झूठी गवाही देने पर सरकारी नौकरी जा सकती है। जी हाँ, अगर कोई व्यक्ति झूठी गवाही दे और उसे सौ रुपये या इससे ऊपर का जुर्माना हो तो एक दिन या इससे ज़्यादा की जेल हो जाए तो उस व्यक्ति की सरकारी नौकरी चली जाएगी। झूठी गवाही से कैसे बचें? अगर कोर्ट में किसी वजह से आप गवाह बन गए हैं, चाहे तो पुलिस का दबाव हो या फिर आपके किसी निजी का, तथा बाद में आपको गवाही नहीं देना चाहते तो सबसे पहले कोर्ट का गवाही का नोटिस आने पर आप उस कोर्ट में एप्लीकेशन लगाकर अपना नाम गवाही लिस्ट से हटवा सकते हैं या फिर और अगर इसमें बात नहीं बने तो ऐसे में आप के लिए ज़रूरी है कि गवाही देनी। आप किसी भी बात का सीधा जवाब नहीं देकर ये कहकर बच सकते हैं कि आपको याद नहीं है, कह नहीं सकते या फिर भूल गए। इस बातों को बहाना बनाकर अगर आप गवाही दोगे तो कल की बात झूठी पा पाने पर भी आपके खिलाफ कोई कार्रवाई नहीं होगी, क्योंकि अगर आपकी याददाश्त कमज़ोर है तो किसी को आपके झूठ बोलने में नहीं आता। मेरा आप लोगों से निवेदन है कि आप किसी कभी भी किसी के खिलाफ झूठी गवाही नहीं दें। अगर गवाही से बचना ही है तो कोर्ट में एप्लीकेशन लगाकर इससे बचें, मुकर कर किसी का केस खराब नहीं करें। धन्यवाद। जय हिंद।